गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube चैनल CONSTANCE MIND में। PhD एडमिशन फॉर्म से रिलेटेड ये वीडियो है। हैदराबाद विश्वविद्यालय में आवेदन की प्रक्रिया कब से शुरू हो चुकी है उस पर आज अपडेट देंगे। लास्ट डेट आपकी क्या है उस पर अपडेट मिलेगी। सारी एलिजिबिलिटी, पूरी डिटेल्स Prospectus के साथ आपको दिखाएंगे। कौन कौन से कोर्सेज में PhD के हैं फॉर्म्स और इंटीग्रेटेड यहाँ पे भी यहाँ पे PhD होती है। साथ में यूजी पीजी के भी डिटेल्स हैं, बट हम वहाँ पे फोकस ज़्यादा नहीं करेंगे। हमारा मोटो है कि हम PhD पे डिटेल आपको दें, तो हम PhD पे काम करते हैं। बाकी आप पूरी डिटेल्स यहाँ से कलेक्ट कर सकेंगे। चैनल पे वीडियो पे अंत तक रहिएगा, पूरी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी। कमेंट सेक्शन में आप लोग घुमा फिरा के सारे क्वेश्चंस वही पूछते हैं जो कि हम वीडियो में ऑलरेडी बता दिए होते हैं। तो सबके लिए कमेंट्स का रिप्लाई करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और भी बहुत सारे कंटेंट देखने होते हैं। तो इसीलिए अगर आप कमेंट करते हैं तो उससे पहले पूरी वीडियो देखें। अगर वीडियो में आपको नहीं समझ में आता है तो कमेंट आप करें, बट जो भी चीज़ें बता रखी हैं उस पर अगर आप कमेंट करते हैं तो टाइम फिर लॉस होता है, और हम कमेंट अगर नहीं देंगे तो भी सही नहीं है, इसलिए हमें कमेंट देना पड़ता है। तो प्लीज़ आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखें। और लिंक डिस्क्रिप्शन में रहती है, वहाँ से आप चीज़ें वैसे भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। जैसे कि पिछली एक वीडियो हमने हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी के ऊपर जो है बनाई थी, तो वहाँ पे जो है उसकी वीडियो कल ही बनी है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ से उसको देख लीजिएगा। बट उस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने सारे लिंक्स दे रखे हैं, वहाँ से चीज़ें डाउनलोड करके लोग पढ़ सकते हैं। बट कमेंट सेक्शन में पूछते हैं तो वो अच्छी बात है, पूछना तो चाहिए, मैं खुद बोलता हूँ पूछिए, लेकिन वीडियो देखने के बाद भाई पूछो, जिससे कि हमें भी बताने में कोई दिक्कत ना हो। जब आप हमसे पूछते हैं तो हमें नोटिस खोलनी पड़ती है, फिर मैं बताता हूँ। वैसे जहाँ तक बताने से तो और अच्छा होता है, बट आप लोग कोशिश कीजिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप हमारे चैनल पे अभी अभी नए आए हैं, विजिट किए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। PhD से रिलेटेड सारी अपडेट्स मैं देने का प्रयास करता हूं। भले ही मेरा चैनल अभी छोटा है, शुरुआत है, लेकिन पूरी पूरी अपडेट देने का प्रयास करते हैं और धीरे धीरे अपने आप को इम्प्रूव भी कर रहे हैं। प्लीज़ आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहें और बहुत सारी प्यार के लिए धन्यवाद। बढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे आ चुके हैं यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको आना पड़ेगा uohyd.ac.in, ये ऑफिशियल साइट है। आते ही आप ऊपर देखेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा एडमिशन 2021 से रिलेटेड सेक्शंस। यहाँ पे Admission Notification 2021-22, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके पास ये नोटिस खुल के आ जाएगी। इस नोटिस को मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखने को आपको मिलेगा university of Hyderabad academic and examinations. Eligibility के लिए आपको ब्रोश्योर डाउनलोड करना पड़ेगा, तो ब्रोश्योर भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा और सारी चीज़ों, इन सब चीज़ों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
तो how to apply, application form has to be submitted online from 21 जून। ये 21 जून से सबमिट हो रहा है, तो इसकी एक बार डेट एक्सटेंड हुई है। तो last date extended up to third August, मतलब तीन अगस्त तक एक्सटेंड हुई है। Before applying online candidate will be required to have scanned image, मतलब ये सब चीज़ें तो लगभग जानते होंगे आप। तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे क्या है, छः सौ रुपये है जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े पाँच सौ है और ओ बी सी चार सौ है, एस सी एस टी वालों के लिए दो सौ पचहत्तर रुपये है। ठीक है, अब यहाँ पे Prospectus का लिंक आपको दिख रहा है, आप यहाँ से Prospectus डाउनलोड कर सकते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन कोर्स दो हज़ार इक्कीस बाईस का डाउनलोड कर सकते हैं, एग्जामिनेशन शेड्यूल भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप चाहे यहाँ से डाउनलोड करें, चाहे मेरे पास मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप डाउनलोड कर लीजिए। तो हम Prospectus देखते हैं, हमने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है तो हम उसको ओपन करके आपको दिखाएंगे। ठीक है, हैदराबाद विश्वविद्यालय, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद, Prospectus दो हज़ार इक्कीस बाईस। यहाँ पे सबसे पहले फीस दे रखी है, उसको आप देख लीजिए और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे फेलोशिप भी अच्छी खासी फेलोशिप मिलती है, यहाँ तक कि P M R F fellowship भी मिलती है। और यूनिवर्सिटी की बात करें, यूनिवर्सिटी कैसी है, तो एक्सेलेंस यूनिवर्सिटी सिस्टम। तो यहाँ पे the university was previously granted the status of university with potential for excellence by the University Grant Commission. तो ये यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन से एफिलिएटेड यूनिवर्सिटी है और it is the the institution of eminence status accorded by the government of India, the University of Hyderabad in September 2019 is recognition of university standing. तो ये था एक्सीलेंस से रिलेटेड और उसके बाद हम अब आगे बढ़ेंगे। ये सब चीज़ों के लिए आप पूरी डिटेल्स खुद पढ़ेंगे तभी आप करेंगे, उसके लिए मैं बताने की ज़रूरत तो है नहीं। तो यहाँ पे आपको कंटेंट दिख रहा होगा कि किस पेज पे क्या मिलेगा, क्योंकि ये पेजेस जो है टोटल दो सौ चौंसठ हैं। ठीक है, तो हमें सिर्फ अपने पेजेस पे ध्यान देने हैं। यहाँ पे आपको प्रोग्राम, कोर्स ऑफ स्टडी सब कुछ मिलेगा। तो उसके बाद PhD admission फॉर जनवरी 2022 सेशन के लिए, ये 22 वाला जो है इस पे यूनिवर्सिटी ने यहाँ ब्रोश्योर में ये कहा है कि 22 के लिए अभी तक कोई नोटिस नहीं आई है। ये 21 22 के लिए है, ना कि 22-23 सेशन के लिए। स्कूल ऑफ स्टडी में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, ये डिपार्टमेंट्स हैं। तो हम चढ़ते हैं आगे। स्कूल ऑफ स्टडी, यहाँ पे आपको mathematics and statistics, computer and information science, physics, chemistry, life science, humanities के subjects and social science, economics और भी स्कूल्स ऑफ स्टडीज़ के सब्जेक्ट्स मिलेंगे। डिपार्टमेंट्स आपको दिख रहे होंगे, बायोकेमिस्ट्री, मतलब सारे स्कूल्स में। The school of life life science में आप खोलेंगे तो यहाँ पे ये डिपार्टमेंट आपको देखने को मिल जाएंगे, ये लाइफ साइंस के हैं। उसके बाद आप मेडिकल साइंस के डिपार्टमेंट देखेंगे, सोशल स्कूल ऑफ ह्यूमैनिटीज़ के डिपार्टमेंट आप देख सकते हैं, सोशल साइंस के देख सकते हैं। उसके बाद school of art and communication के, इन सब में PhD यूनिवर्सिटी करा रही है। ठीक है, उसके बाद अब यहाँ पे आता है programme criteria and entrance examination. तो सबसे पहले ऊपर है I M S C, मतलब integrated M S C, five year integrated programme है, यहाँ पे दस सेमेस्टर है, इसको भी आप देख सकते हैं। हम पढ़ते हैं PhD में।
PhD में applied mathematics, computer science, physics, electronic science, engineering, earth, ocean and atmospheric science, chemistry, biochemistry, plant science, microbiology, animal biology, biotechnology etcetera, ये सब संस्कृत वगैरह यहाँ पे हैं, लिटरेचर भी है। उसके बाद अगर देखेंगे science, psychology, material engineering, education, history, political science, sociology, English, biology, animal biology, Hindi, सब कुछ है, ठीक है। इंटीग्रेटेड एमएससी PhD भी यहाँ पे है, biochemistry and molecular biology and animal biology and biotechnology, ये इंटीग्रेटेड एमएससी PhD है। यहाँ पे फोर से सोलह सेमेस्टर है और PhD में बारह सेमेस्टर है, मतलब छः साल, ठीक है। क्राइटेरिया ऑफ एडमिशन, इसको आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आप आगे बढ़ते चलेंगे तो आपको सारी डिटेल्स मिलती जाएंगी। रिजर्वेशन ऑफ सीट के बारे में है, इसको भी आप देख लीजिएगा। उसके बाद पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट सब के लिए यहाँ पे है। अब यहाँ पे PhD कोर्सेज के लिए please see the chapter on school of study. School of study आप देखेंगे for further detail. The question paper of PhD courses shall consist of 70 marks in two section. जो PhD कोर्सेज के लिए पेपर होंगे वो 70 मार्क्स के होंगे, दो सेक्शन होगा as per the UGC regulation 2016। Part A में 35 मार्क्स होगा जो रिसर्च मेथोडोलॉजी से होगा, पार्ट बी में 35 मार्क्स होगा जो सब्जेक्ट कंसर्न से होगा। और the basis of final sort, जब इस पे आप the entrance exam marks shall be used for short listing candidate to be called for interview. इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, the interview will be conducted for तीस मार्क्स, तीस मार्क्स का आपका इंटरव्यू होगा। उसके बाद आता है the basis of final shortlisting candidate for admission will be on the merit of marks obtained in written test and interview put together. दोनों को मिला के मेरिट बनेगी, उस पर आपका एडमिशन होता है। यहाँ पे पीएमआरएफ स्कीम है, प्राइम मिनिस्टर रिसर्च फेलोशिप। तो ये ईयर फर्स्ट में अमाउंट सत्तर हज़ार पर मंथ है, ईयर टू सत्तर हज़ार, ईयर थ्री में पचहत्तर हज़ार और ईयर फोर में अस्सी हज़ार, ईयर फाइव में अस्सी हज़ार। इसको आप पूरा पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से ये किसको किसको मिलेगी। List of entrance examination centre, तो यहाँ पे एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपके बहुत अच्छे खासे हैं, लखनऊ से लेके यहाँ पे कोलकाता, मतलब पूरे देश में हर जगह सेंटर हैं। एग्जामिनेशन सेंटर्स के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे फी स्ट्रक्चर दिखेगा एकेडमिक ईयर 2021-22 के लिए। यहाँ पे आपके एमए भी हैं, एमएससी और नीचे फिर PhD वगैरह, इंटीग्रेटेड PhD सबके लिए फ़ीस वगैरह दी और बहुत ही कम फीस है, मतलब लगभग दस हज़ार तक फीस है, इससे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। PhD फुल टाइम में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा साइंस ह्यूमैनिटीज़ में तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस, मतलब बहुत कम फीस है, बहुत ज़्यादा फीस नहीं है। एमबीए वगैरह में ज़्यादा फीस है। फिर उसके बाद fee payable five foreign student के लिए ये फ़ीस वगैरह है। उसके बाद ये क्वालिफिकेशंस हैं, मतलब एलिजिबिलिटी वगैरह क्या होनी चाहिए, तो इसके लिए एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं इंटीग्रेटेड के में एमएससी। उसके बाद नीचे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे इंटीग्रेटेड एमएससी PhD इसकी क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, तो BSc with minimum of sixty percent marks in the aggregate of science subject with chemistry और biochemistry as one of the subject. Integrated MSc PhD animal biology and biotechnology के लिए भी है। फिर उसके बाद PhD अप्लाइड मैथ सब के लिए, PhD में जितने कोर्सेज हैं सभी के लिए यहाँ पे एलिजिबिलिटी दे रखी है, ठीक है। और साथ में सीटें भी हैं, सीट भी आप देख सकते हैं, ये बगल में सीट्स दे रखी हैं, जो भी तीन चार पाँच बारह चौदह पंद्रह जो भी सीट हैं सब देख रखी हैं। तो इसी के साथ पूरी डिटेल्स आप देख सकते हैं। अब आप यहाँ के इसके बाद आता है स्कूल ऑफ स्टडी रिसर्च, मतलब जब आप जो आपको देखना बहुत ज़रूरी है PhD के लिए, आपको इस स्कूल ऑफ रिसर्च को देखना ज़रूरी है। यहाँ पे आपको इस सारे स्कूल्स के PhD के प्रोग्राम जो दिए गए हैं उससे रिलेटेड जानकारी दी जाएगी, किस तरह से एडमिशन्स होगा, क्या प्रोसीजर है, इंपॉर्टेंट नोट्स वगैरह, मतलब सारे सब्जेक्ट्स जो जो PhD के हैं और उनमें प्रोफेसर्स की लिस्ट क्या है वो भी आपको दी जाएगी, वैकेंसीज कितनी है वो भी दी जाएगी, ठीक है। इस तरह से आप पूरी डिटेल्स ले सकते हैं। और भी बहुत सारी जानकारी है यहाँ पे। तो दोस्तों सारी डिटेल्स होने के बाद लास्ट में आप आएंगे इस ब्रोश्योर के, तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट डिटेल मिलेगा, आप रिलेटेड डिपार्टमेंट के डीन्स वगैरह, प्रोफेसर्स वगैरह के। आपको बता दें कि जैसे आप फॉरेन में एडमिशन लेना चाहेंगे तो वहाँ पे क्या होता है कि आप उस यूनिवर्सिटीज़ के रिलेटेड डिपार्टमेंट से जो भी प्रोफेसर हैं आप उनके उनके पास कांटेक्ट करेंगे, तो वो अगर आपके सीवी को देखेंगे और उसके बाद आप अगर उनको लगेगा कि क्या आप हाँ PhD करने के लायक हैं और आपका एकेडमिक रिकॉर्ड अच्छा है, तो आप वो आपसे कभी-कभी कांटेक्ट भी कर लेते हैं, वो आपके पूरे सीवी वगैरह मार्कशीट वगैरह सब मांगेंगे डिटेल्स। तो उसी की तरह यहाँ पे भी अगर आप यहाँ पे रिलेटेड डिपार्टमेंट के प्रोफेसर से कांटेक्ट करते हैं तो वो आपके रिसर्च के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होगा। अगर मान लीजिए वही प्रोफेसर आपके इंटरव्यू पैनल में मिल गए तब तो आपके लिए बल्ले बल्ले है, ठीक है। तो आप इनसे कांटेक्ट ज़रूर करें अगर आप पूरी तरह से इच्छुक हैं तो। बाकी मैंने सारी डिटेल्स अपनी तरफ से दे दी, उम्मीद है कि जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर लगी है तो प्लीज़ चैनल को प्रेस कर दें, सब्सक्राइब बटन को और बेल आइकन को भी, ठीक है। आज की वीडियो यहीं तक, जल्द ही अगले फॉर्म के साथ अगली वीडियो में आपके समक्ष आएंगे। धन्यवाद।